जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Guru Ghantal में। मैं प्रखर श्रीवास्तव आप सभी का आभार प्रकट करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Ashok Mehta Committee के बारे में। Ashok Mehta Committee जिसका निर्माण 1977 में किया गया था सरकार के द्वारा, क्यों किया गया था, इनकी रिकमेंडेशन क्या थी, आइए जानते हैं। दोस्तों, बलवंत राय मेहता कमेटी के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि बलवंत राय मेहता कमेटी सबसे पहली Panchayati Raj कमेटी थी। नाउ दिसंबर 1977 इमरजेंसी खत्म हो चुका था, इंदिरा गांधी चुनाव हार चुकी थी, जनता पार्टी की सरकार बन चुकी थी, मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री थे। जनता पार्टी गवर्नमेंट ने या जनता गवर्नमेंट ने अपनी सरकार आते ही एक कमेटी का निर्माण किया दिसंबर 1977 में on Panchayati Raj institutions. Panchayati Raj institutions के ऊपर इसका निर्माण किया गया, जिसके चेयरमैन थे अशोक मेहता। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट अगस्त 1978 में सरकार के सामने रखी और 132 रिकमेंडेशन दिए सरकार को। क्योंकि जब बलवंत राय मेहता ने अपनी रिपोर्ट सरकार को दी और सरकार से कहा कि आप ये ये चीज कीजिए, तो उसको कभी भी पूरी तरीके से या बेहतर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। और यही कारण है फ्रॉम 1959 टू 1977 हिंदुस्तान में Panchayati Raj सिस्टम जो थ्री टियर था वो उतना बेहतर वर्क नहीं कर पाया। उसी चीज को रिवाइव करने के लिए, उसकी डिक्लाइनिंग को रोकने के लिए 1977 में Ashok Mehta Committee बनाई गई। उस Ashok Mehta Committee ने क्या-क्या रिकमेंडेशन दिए मैं आपको बताता हूं। पहला, इन्होंने कहा कि ऐसा है कि थ्री टियर सिस्टम को टू टियर सिस्टम से रिप्लेस कर दीजिए। बलवंत राय मेहता ने क्या बताया था, थ्री टियर सिस्टम रखिए, ठीक है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, Zila Parishad, ओके। इन्होंने कहा ऐसा है कि थ्री टियर सिस्टम नहीं बल्कि आप टू टियर सिस्टम रखिए। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर Zila Parishad होना चाहिए और एक Mandal Panchayat होनी चाहिए जिसमें कलेक्शन ऑफ विलेजेस हो, मतलब सारे गांव को आप इकट्ठा कीजिए, ठीक है, जहां पर पॉपुलेशन 15,000 से 20,000 तक हो, ठीक है, जिसकी कंबाइंड पॉपुलेशन 15,000 से 20,000 तक हो, उनके ग्रुप ऑफ विलेजेस को मिलाकर मंडल पंच-, Mandal Panchayat बनाइए। तो Ashok Mehta Committee का पहला रिकमेंडेशन तो यह था कि टू टियर सिस्टम करो, Zila Parishad and Mandal Panchayat. Below the state level, a district should be the first point of decentralization under popular supervision. इन्होंने कहा कि स्टेट लेवल के नीचे, भाई सेंट्रल होती है, सेंट्रल के नीचे स्टेट होता है, स्टेट के नीचे डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट के नीचे पंचायत होगा ना। इन्होंने कहा कि ऐसा है कि आप सीधे स्टेट से पंचायत ना जाइए, आपको अगर पावर शेयर करनी ही है, अगर आपको डिसेंट्रलाइजेशन करना ही है, तो आप स्टेट के बिलो डिस्ट्रिक्ट में कीजिए सबसे पहले। मतलब आपका जो पहला पॉइंट ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए वो डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट के बाद भले आप पंचायत आइए, मगर स्टेट के बिलो लेवल आप सीधे पंचायत ना पहुंच जाइए। जो Zila Parishad हो वो एग्जीक्यूटिव बॉडी हो, उन्होंने वहां पर पंचायत समिति को एग्जीक्यूटिव बॉडी बनाया था बलवंत राय मेहता ने। इन्होंने कहा कि Zila Parishad एग्जीक्यूटिव बॉडी हो और डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग की इंचार्ज भी हो।
पॉलिटिकल पार्टीज को अलाउ कीजिए कि वो भी पंचायत इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें हर लेवल पर, फिर चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी हो, ताकि अपने कैंडिडेट वो उतारे, ताकि लोकल लेवल को भी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होने का मौका मिले। And to mobilise their own financial resources, Panchayati Raj organisation should have compulsory taxing power. और अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने के लिए इन्हें बार बार स्टेट गवर्नमेंट के सामने हाथ न फैलाना पड़े, इसीलिए Panchayati Raj ऑर्गेनाइजेशन को आप टैक्सिंग पावर का अधिकार दीजिए। आज गांव में जितने मेले लगते हैं उनमें टैक्स लगाने का अधिकार किसका है? Panchayati Raj का है ना। यही करवाना चाहते थे अशोक मेहता। और सोशल ऑडिट करवाते रहिए रेगुलर इंटरवल पर। If the panchayati institution are suspended, अगर पंचायती इंस्टीट्यूशन सस्पेंड हो जाते हैं या सस्पेंड खत्म हो जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं, जैसे असेंबली होती है, लोकसभा होती है, तो छह महीने के अंदर अंदर आप दोबारा चुनाव कराइए और उसको रिवाइव कीजिए। आगे देखते हैं और क्या क्या रिकमेंडेशन थी इनकी अशोक मेहता की। The minister of the Panchayati Raj must be appointed at the state level. और जो भी मिनिस्टर ऑफ Panchayati Raj हो उसको स्टेट लेवल पर अपॉइंट किया जाए। इसलिए अगर आप जाकर देखेंगे तो अब हमारे देश में मिनिस्टर ऑफ Panchayati Raj होते हैं, अब तो यूनियन लेवल पर भी होने लगे। इन्होंने कहा था कि आप स्टेट लेवल पर एक मिनिस्ट्री बनाइए Panchayati Raj की, ताकि पंचायत राज को कोई भी दिक्कत हो, Panchayati Raj सिस्टम में कोई भी दिक्कत हो तो डायरेक्टली उस मिनिस्टर को जाकर लोग डिस्कस कर पाए। एंड इलेक्शंस में जो Panchayati Raj इंस्टीट्यूशंस के इलेक्शन होते हैं उनमें शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए सीट रिजर्व कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट, पंचायती इंस्टीट्यूशन को संवैधानिक दर्जा दीजिए, तभी जाकर यह बेहतर तरीके से काम कर पाएगी। तब जाकर बाद में फिर आपका सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया था, जब शेड्यूल नाइन, शेड्यूल नाइन ये ऐड किया गया था, पार्ट नाइन है, part nine, part ninth A add किया गया था। तो ये रिकमेंडेशन थी अशोक मेहता की। उन्होंने यही रिकमेंडेशन दिया कि अगर आप ये सारी चीजें मानेंगे तभी आप हिंदुस्तान में Panchayati Raj इंस्टीट्यूशन को डिक्लाइन कर रखा गए उसको रिवाइव कर पाएंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। मुलाकात होगी अब आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहिए, खुश रहिए।